1 cup मैंने लिया है अंजीर का जैम यानिके फिग जैम, अब मैं इसमें एड करूँगी 2 अंडे, रूम टेंप्रिचर पे अंडे मैं यूज करी हूँ, अब हम इसको हैंड विस्क की हल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ये अच्छे से हो चुका है मिक्स और अब मैं इसमें एड करूँगी कुकिंग ओईल, मेरे पास है 1 3rd cup, ये हम इसमें एड कर देंगे, और इसको हमने बीट कर लेना है, मिक्स कर लेना है, आप चाहें तो बिटर भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन कुछ लोगों के पास नहीं होता, इसलिए मैं इसको हैंड विक्स की हल्प से केक बना रही हूं, ठीक हो गया, एक स्ट्रेनर ली है मैंने, उसमें मैं एड करूँगी, वन कप मेरे पास है मैदा, ये हम इसमें एड कर देंगे, और साथ ही इसमें मैं एड करूँगी, हाफ टेबल स्पून के करीब बेकिंग पाउडर, अब इन दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से चान लेना है, चानने से एर पास होती है, और केक हमारा बहुती फलफी और जबरदस्ता, मज़ेदार सा बनके तयार होता है, अब हम इसको मिक्स कर लेंगे, हैंड विस्क के अलप से एक ही सीक्वेंट्स म और स्मूथ सा हमने लंप्स फ्री बेटर जो है वो रेडी कर लेना है, ठीक हो गया, इस तरीके से एक ही सीक्वेंट्स में गुमाते जाना है, यह हो चुका है, अच्छे से मिक्स और कंसिस्टेंसी में आपको चेक कर वा देती हूँ, यह कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए, अगर आपका बेटर ठीक हो जाता है तो आप इसमें और भी मिल्क एड कर सकते हैं, ठीक हो गया, अब हम चलेंगे इसको बेक करने की तरफ, एक केक मोल्ड लिया है मैंने, आप किसी भी शेव का केक मोल्ड ले सकते हैं, ठीक है, ओल की ग्रीसिंग करके इसमें बटर पेपर आप के पास बटर पेपर नहीं है तो आप आप करके इसमें सिंपल मैदा भी डूस्ट कर सकते हैं, अब हमने जो बेटर रेडी किया था केक का वो हम इसमें ट्रांसफर कर देंगे, इस तरीके से, बेटर इसमें मैने कर दिया है, ट्रांसफर अब हम इसको एक से दो बार करे तो अब हम चलते हैं इसको बेक करने की तरफ एक कढाई ली है मैंने तुसमें मैं जाली का स्टेंड यूज करी हूँ अगर आपके पास जाली का स्टेंड नहीं है तो आप इसमें सिंपल स्टील या सिल्वर की कोई कटोरी अथारी टाइप चीज भी रख सकते हैं 10 मिनट पहले इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे प्री हीट होने के रख दिया था अब हम अपना बैटर इसमें ट्रासफर कर देंगे और इसको कवर करके हम बेक होने देंगे तीस से चालिस मिनट के लिए बिलकुल लो फ्लेम पे चालिस मिनट हो चुके हैं तक्रीबन अब हम चेक करेंगे एक स्टिक की हल्प से हम चेक करेंगे सेंटर से और यह देखिए स्टिक हमारी बिल्कुल क्लियर है इट मीन्स केक हमारा बेक हो चुका है अगर आपके स्टिक क्लियर नहीं आती मज़ीद 5 या 10 मिनिट इसको दे सकते है अब इसको हम रूम टेंपरेचर पे आने देंगे और फिर हम इसको डी मोल्ड करेंगे केक रूम टेंपरेचर पे आ चुका है और अब हम इसको डी मोल्ड कर लेंगे इसका बटर पेपर रिमूव करेंगे यह देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉंज हमारा केक बन के तयार हुआ है ये देखिए अब हम इसकी कटिंग करेंगे आप देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट और स्पॉंज हमारा केक बन के तयार हुआ है इतना मज़े का बनता है ना बहुत हेल्दी केक होता है अंजीर वैसे भी खानी चाहिए सिहत के लिए बहुत बैस्ट है तो ये देखिए कितना मज़े का फलफी सा बनके हमारा केक तयार हुआ है कमेंट्स में मुझे फेड़ बैक जरूर देजिएगा और बताईएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है दौाओं में याद रखिएगा अपना ख्याल रखिएगा खुश रहेगा अल्ला हाफिज